दोस्तों, पाकिस्तान भारतीय वायुसेना के Wing Commander अभिनंदन की रिहाई के बदले अब शांति का नोबेल पुरस्कार मांग रहा है, लेकिन वो अपनी नापाक हरकतों से बाज नहीं आता। Wing Commander अभिनंदन को शुक्रवार को जब अटारी Border से भारत में दाखिल किया गया तो उनके हाथ खाली थे और वो civil dress में थे। उनके हाथ में ना उनका बैग था, ना और दूसरा साजो सामान। दोस्तों, बताया जा रहा है कि कंगाली से जूझ रही पाकिस्तान ने दबाव के बाद भारतीय वायुसेना के पायलट को तो रिहा कर दिया, लेकिन उनका पूरा सामान ही वापस नहीं लौटाया। पाकिस्तान ने Wing Commander की घड़ी, मोजे और चश्मे तो लौटा दिए, लेकिन उनकी बेशकीमती pistol, map और survival kit जिसमें कई सामान होते हैं, वो वापस नहीं की। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि अभिनंदन जब पाकिस्तान के कब्जे वाले इलाके में उतरे थे तो स्थानीय लोगों ने उनका पीछा किया था और उन्होंने अपनी pistol से हवाई फायरिंग करके ही अपनी जान बचाई थी। उनके पास pistol थी और उनकी यूनिफॉर्म थी और इसके अलावा भी कई सामान थे। हालांकि इस दौरान उन्होंने कई दस्तावेजों को नष्ट कर दिया था, लेकिन कई दूसरे दस्तावेज थे जिसमें pistol, नक्शे और उनकी वर्दी, वो भी पाकिस्तान ने नहीं लौटाई। हैंडओवर सर्टिफिकेट के अनुसार सिर्फ यही तीन चीजें पाकिस्तान ने वापस की है। हैंडओवर सर्टिफिकेट में ये भी लिखा है कि पाकिस्तानी रेंजर के डिप्टी सुपरिटेंडेंट शहजाद फैजल ने बीएसएफ के असिस्टेंट कमांडेंट संजय कुमार को अभिनंदन जी को सौंपा था। तो देखा पा-, दोस्तों पाकिस्तान की छोटी हरकत कि जो भारतीय वायुसेना के Wing Commander के पूरे साजो सामान को भी उसने नहीं लौटाया।
दोस्तों, Special Khabar देश दुनिया की ताज़ा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है, इसलिए अपडेट न्यूज़ के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।